शताब्दियों की दासता के बाद भारत में स्वतंत्रता का मंगल प्रभात। जी हाँ, ये सबसे पहली वर्डिंग्स थी न्यूज़पेपर की 15 अगस्त 1947 की। बेटा आज से हम लोग मैक्रो इकोनॉमिक्स खत्म करके Indian economic development की शुरुआत करने वाले हैं। Indian economic development में टोटल क्लास 8 चैप्टर है, 40 मार्क्स का वेटेज है। कहने का मतलब है पूरा का पूरा थियोरी है, हर एक चैप्टर लगभग 5 नंबर, 4 5 6 इनके बीच कवर करेगा। मैं तुम्हें बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से, बहुत अच्छे से Indian economic development स्पेशली करा दूंगा, क्योंकि मुझे पता है ये बड़ी बोरिंग लगती है, हिस्ट्री सा लगता है आपको और क्लास में समझ नहीं आता कैसे भाग जाता चैप्टर। लेकिन I promise कि आप इस पूरे के पूरे Indian economic development के सारे के सारे 8 के 8 चैप्टर देखोगे तो मैं पूरा का पूरा समझ आएगा और मज़ा भी आएगा। इतने अच्छे से सिखा दूंगा कि तुम किसी और को आगे चल के सिखा दोगे और एग्जामिनेशन में भी इस सेक्शन में 40 में से 40 स्कोर करोगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं Indian economic development class 12th का। आज हम पढ़ेंगे chapter number 1, Indian economy on the eve of independence, right. 200 साल लगभग, लगभग 200 साल बहुत होता है। 200 साल, 200 साल की गुलामी के बाद फाइनली 1947 में भारत को आज़ादी मिलती है। तो यूं कहो भारत आज़ादी ले लेता है। अब ये सारी की सारी जो 200 साल की दास्ता है ये तुमको डिटेल में नहीं पढ़ना है class 12th में, हालांकि हर एक बच्चे को इसकी नॉलेज जरूर होनी चाहिए। मैं इस पूरे के पूरे चैप्टर को बहुत इंटरेस्टिंगली आप सबको सिखा दूंगा, समझा दूंगा सिलेबस के अंदर रहते हुए। कुछ चीज़ें समझाने के लिए थोड़ा सा सिलेबस से बियॉन्ड जाना पड़ेगा, लेकिन तुम्हें ये पूरा समझ आएगा तो कुर्सी की पेटी बांध लो, आराम से क्लास, कुछ नोटिंग की जरूरत नहीं है, सुनते चले जाओ। बट हाँ, जो इंपॉर्टेंट डेट है, इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं, उनको जरूर कॉपी पे लिख लेना, या फिर आप कमेंट सेक्शन में भी लिख के अपना रिवीजन कर सकते हो, क्योंकि ये आपको एग्जामिनेशन में ध्यान रखना है, सीयूईटी में भी, class 12th में भी, ठीक है। Indian economy on the eve of independence. Sir, eve of independence का मतलब क्या है? आज़ादी कभी भी आपको एकाएक नहीं मिल गई <clears throat> कि 14 अगस्त तक ठीक है कुछ पता नहीं था, 15 अगस्त को अचानक से आज़ादी मिल गई। धीरे धीरे भारत में वो हालात बनने लगे थे। 200 साल, लगभग 190 साल मान लो एग्जैक्टली, अंग्रेजों ने भारत के ऊपर क्लास शासन किया। इंडिया के रिसोर्सेस को इकोनॉमिकली, इमोशनली, सोशली पूरी तरीके से डैमेज किया। ब्रिटेन है क्लास जिन्होंने हम पे कब्जा किया था, जिसको आज आप लोग ग्रेट ब्रिटेन इंग्लैंड भी कहते हो। यहाँ से क्लास सारा का सारा माल उठा उठा के इंडिया में क्लास सब कुछ था, है ना, सोने की चिड़िया कहा जाता था। यहाँ से सब कुछ ले गए अपने देशों में और कंगाल कर दिया भारत को। लेकिन अब भारत धीरे धीरे उभर रहा है और भारत क्लास जो है वो धीरे धीरे आ, मतलब कि वर्ल्ड की थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी भी बनने जा रहा है। धीरे धीरे क्लास ये चीज़ें सफल होंगी हमारे आप सबके कंट्रीब्यूशन की वजह से, ठीक है। तो जो सबसे पहले शुरुआत हुई वो एक बैटल के थ्रू हुई जिसका नाम था class battle of Plassey. Date ध्यान रखना क्लास बैटल ऑफ प्लाजे की। ब्रिटिश रूल इंडिया में आया ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून 1757 और लगभग क्लास 15 अगस्त 1947 को जाकर हमें आज़ादी मिली। ये 190 साल की दास्ता है और इस लड़ाई की शुरुआत जो हुई थी वो थी battle of Plassey. Battle of Plassey एक बैटल लड़ा गया था, एक युद्ध लड़ा गया था दो लोगों के बीच, मतलब दो क्लास ग्रुप के बीच कहो। सबसे पहला रॉबर्ट क्लाइव और दूसरा है क्लास सिराजुद्दौला। ब्रिटिश एम्पायर को क्लास उस टाइम पे रूल कर रहे थे, मतलब हमारे यहाँ पे जो फाइट हो रही थी उस फाइट को बैटल ऑफ प्लाजी को जो रूल कर रहे थे वो थे रॉबर्ट क्लाइव साहब और सिराजुद्दौला क्लास उस टाइम बंगाल के नवाब थे। बंगाल उस टाइम क्लास सबसे ज़्यादा पॉपुलर था, बंगाल क्लास फैला हुआ था, बहुत बड़ा था। इवन क्लास बंगाल के अंदर जो शासक थे वो थे सिराजुद्दौला और इन दोनों की फाइट हुई थी क्लास। इनसे कुछ फ्रेंच अलाइज भी थे इनके, लेकिन इन्होंने धो, उन्होंने धोखा दे दिया इनको और फाइनली क्लास रॉबर्ट क्लाइव जीत जाते हैं और बैटल ऑफ प्लाजे में जो सिराजुद्दौला है उनको हारना पड़ता है। धीरे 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 क्लास बंगाल से ये लगभग पूरे भारत में जो हमारा एक यूनाइटेड इंडिया था, बहुत बड़ा भारत था, आज ये टुकड़ा हो गया है। आज अलग अलग कंट्री अलग अलग हो, चाहे बांग्लादेश हो गया, पाकिस्तान है, भूटान है, लेकिन अब तब क्लास सब कुछ एक था। लेकिन धीरे धीरे क्लास इन्होंने सब पे जो है क्लास अपना झंडा लहराया और क्लास कब्जा कर लिया। ऐसा अंग्रेजों ने सिर्फ इंडिया पे ही नहीं किया था, और बहुत सारे अलग अलग कंट्रियों पे कब्जा जमाया था, तो इंडिया को भी क्लास इन्होंने कब्जा लिया। अब यहाँ पे इंडिया से इनको क्या मिलने वाला था? The basic purpose of British colonial rule. मैं आगे बताऊं क्लास कॉलोनियल रूल क्या है। जो ब्रिटिश का कॉलोनियल रूल था इंडिया में, कॉलोनियलिज्म को प्रमोट करना, मतलब बेसिकली क्या है, इंडिया के पावर को यूज करना अपने फायदे के लिए। इनका मेन पर्पस क्या था क्लास, उस टाइम पे ब्रिटेन में इंडस्ट्रियलाइजेशन प्रमोट हो रहा था। हमारे यहाँ लगभग नाइन्टीज में आया इंडस्ट्रियलाइजेशन, लेकिन इनके यहाँ सोचो क्लास उस टाइम से इनके यहाँ कारखाने बनना चालू हो रहे थे। जब कारखाने बनेंगे तो कारखाने में लोग काम करेंगे, लोग काम करेंगे तो लोग पैसा कमाएंगे, और पैसा कमाएंगे तो खर्च करेंगे। एक की कमाई दूसरे खर्चा, ठीक है, मैंने कमाया मैंने खर्च किया, लेकिन मेरी मेरा खर्चा मैंने जिसके ऊपर खर्चा किया उसके लिए इनकम बन गई, फिर वो आगे खर्च करेगा। लेकिन फैक्ट्री में काम कैसे चलेगा?
जब तक रॉ मटेरियल नहीं होगा तो इन्होंने सोचा क्यों ना इंडिया, जो कि एकदम हरा भरा देश था, इंडिया से रॉ मटेरियल को अपने देश में लेकर आएंगे, अपने यहाँ कारखाना बनाएंगे, फिर वापस उन्हीं फिनिश गुड्स को वापस इंडिया में बेच देंगे। मतलब कि इंडिया में इन्होंने डेवलपमेंट कुछ नहीं किया, ना चाहते हुए भी इन्होंने क्लास रेलवे और कम्युनिकेशन का थोड़ा इंडिया में डेवलपमेंट किया है, लेकिन इनके अलावा इन्होंने इंडिया में कुछ भी डेवलप नहीं किया। सिर्फ इंडिया में रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट करके अपने देश में लेके चले गए, वहाँ फिनिश गुड्स बनाया और पूरे वर्ल्ड को बेचा। इवन हमको भी हमारे रॉ मटेरियल का बना हुआ माल ही इन्होंने क्या किया, हमको बेचा। अगर बात करें, ये अलग-अलग टाइप की इकोनॉमी है और हमें एक-एक करके सबको स्टडी करना है, चाहे कॉलोनियल रूल हो, बैकवर्ड इकोनॉमी हो, डेवलपिंग, स्टैग्नेंट, इस पूरे चैप्टर को बेहतर समझने के लिए ये बहुत ज़्यादा जरूरी टॉपिक है। वाइब्रेंट इकोनॉमी, एम्प्यूटेड इकोनॉमी और सेमी फेडरल इकोनॉमी। सबसे पहले बात करते हैं कॉलोनियल रूल कहते किसको हैं। एक कंट्री जो पावरफुल है और वो दूसरी कंट्री पे कब्जा करती है अपने फायदे के लिए, this is called colonial rule. The policy और प्रैक्टिस ऑफ अ कंट्री जो कि एक वेल्दी और पावरफुल है। पावरफुल क्यों है? क्योंकि उनके पास हथियार है। वेल्दी क्यों है क्लास? क्योंकि वो हमसे पहले डेवलप हो गए। Maintaining, extending its control over the other country for the purpose of exploiting resources of dominated country and development of ruling country. मैं चाहता हूं तुम अपने नोट्स भी साथ-साथ रखते चलो, सिंपल लैंग्वेज में बनाए हुए नोट्स हैं, तुम्हें इजीली समझ आ जाएगा। तो ऐसी कंट्री जो पावरफुल है और वो किसी दूसरी कंट्री पे कब्जा करती है अपने फायदे के लिए, this is called colonial rule. Backward economy, backward economy एक ऐसी इकोनॉमी है जहां पर आप देखोगे ना लो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, लोगों का रहन सहन का तरीका जो है ना बहुत लो है, हेल्थ केयर सर्विसेज उस कंट्री की अच्छी नहीं है, हाई डेथ रेट, डेथ बहुत ज़्यादा होती है क्लास क्योंकि मेडिकल फैसिलिटी अच्छी नहीं है, हाई बर्थ रेट है क्योंकि लोगों को इतने एजुकेशन लेवल उनका नहीं है, इतनी नॉलेज नहीं है उनको, low per capita income, per capita प्रति व्यक्ति आय कम है, majority of population depending on agriculture for subsistence, लोग ज़्यादातर खेती बाड़ी पर डिपेंड करते हैं जीवन व्यापन करने के लिए। ऐसी इकोनॉमी को हम बैकवर्ड इकोनॉमी कहते हैं। अगला है developing economy, just like India. India is a developing economy क्योंकि इंडिया में धीरे धीरे लोग एग्रीकल्चर से इंडस्ट्रियल और सर्विस सेक्टर पे शिफ्ट कर रहे हैं। इंडिया का जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो धीरे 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 क्या हो रहा है क्लास, बढ़ रहा है। बर्थ रेट क्लास कहीं ना कहीं कंट्रोल हो रहा है, डेथ रेट भी कंट्रोल हो रहा है। सो इंडिया क्लास एक डेवलपिंग इकोनॉमी है, country with relative low industrial base and depending on agriculture reduce, कहीं ना कहीं कम हो रहा है। Their per capita income is rising, प्रति व्यक्ति आय ज़्यादा है, ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है agriculture sector to industrial service sector. This is also called a less develop economy या डेवलपिंग इकोनॉमी जो अभी डेवलपिंग स्टेज में है। हमें लेस देन 80 इयर्स हुआ है क्लास आज़ादी मिले हुए और 200 साल तक हम लगभग गुलाम रहे थे।
तो सोचो अगर आज इंडिया कहीं पे स्टैंड कर रहा है तो we should proud of it. और हमें इंडिया को कुछ भी बोलने से, ब्लेम करने से पहले हमें खुद को बोलना चाहिए। अगर हम सब अच्छे रहेंगे तो हमसे मिलकर ही जो है क्लास भारत बनेगा। तो ऑब्वियसली आप सब लोग पढ़ लिख के कुछ अच्छे इंसान बन जाओगे तो भारत का नाम रोशन करोगे, पर कैपिटा इनकम को ऊपर लेके जाओगे। स्टैग्नेंट इकोनॉमी एक ऐसी इकोनॉमी है जहां स्लो ग्रोथ या नो ग्रोथ है। ऐसा कहा जाता है कि ईव ऑफ independence मतलब आज़ादी मिलने से पहले, आज़ादी मिलने से पहले का जो दौर था उस टाइम इंडिया स्टैग्नेंट हो गया था। स्टैग्नेंट मतलब स्लो ग्रोथ या नो ग्रोथ। इंडिया में पर कैपिटा इनकम कुछ भी ग्रो नहीं कर रहा था, स्लो ग्रोथ या नो ग्रोथ, उसको बोलते हैं स्टैग्नेंट इकोनॉमी, मतलब तरक्की नहीं हो रही कुछ भी। वाइब्रेंट इकोनॉमी क्लास जहाँ पे हाई लेवल ऑफ टेक्नोलॉजी का कंटिन्यूसली चेंजेस होता रहता है, रोज नई नई या हर एक पर्टिकुलर इंटरवल, इंटरवल के बाद नई नई टेक्नोलॉजी आती है, नई नई चीज़ें देखते हैं क्लास, नए नए इन्वेंशंस इनोवेशंस होते हैं, उसको बोलते हैं वाइब्रेंट इकोनॉमी। और vibrant economy is characterised by dynamic changes in terms of technology in the process of production also. Production is more market oriented and profit motive. ये ऐसी कंट्री है जहाँ पे प्रोडक्शन किया जाता है मार्केट में बेचने के लिए। या फिर 1960s की बात करूँ तो अमेरिका इतना अनाज उगा रहा था कि क्लास वो अलग-अलग कंट्रियों को बेच रहा था अनाज, या उनको फ्री में अनाज दे रहा था अपने रूल्स के अकॉर्डिंग। अमेरिका और रशिया हमेशा ये चाहती कि हम सुपर पावर बने, पूरा वर्ल्ड मतलब सुपर पावर समझते हो ना, पूरा वर्ल्ड पे हम कब्जा करें, हम ही हैं बस, ठीक है। अब धीरे धीरे चाइना भी इस लाइन में आ रहा है और इवन क्लास इंडिया भी इसी लाइन में आ रहा है धीरे धीरे, बट इनमें डेकेड्स का टाइम अभी लग जाएगा। एम्प्यूटेटेड इकोनॉमी क्लास एक ऐसी इकोनॉमी अंग्रेजों ने हमेशा चाहा, डिवाइड एंड रूल। कहने का मतलब क्या है, जहां पे पूरे इतने सारे लोग हैं उन सब पे कंट्रोल तो कर नहीं सकते, तो किसी तरीके से लड़ाई करा के उनको तोड़ते चले जाओ। 100 लोगों में हम लोग 100 लोगों को पूरा कंट्रोल नहीं कर सकते, तो 100 की लड़ाई करवा दो, 50-50 अलग हो जाएंगे, तो आप इस 50 पे कंट्रोल कर सकते हो, समझ रहे हो। कहने का मतलब क्या है, the Britishers policy of divide and rule always promoted discrimination between various class, अलग अलग बेसिस पे, चाहे रिलीजन के बेसिस पे आज भी होता है, कास्ट के बेसिस पे, लैंग्वेज के बेसिस पे, कल्चर के बेसिस पे। आप डेली बेसिस पे न्यूज़ देखते हो, किसी ना किसी बेसिस पे दो गुटों में, दो दलों में लड़ाई झगड़ा होता है, किसी भी बेसिस पे, नॉट ओनली हिंदू मुस्लिम, लेकिन अलग-अलग अपने इंडिया में ही अलग-अलग कास्ट के बेसिस पे भी लड़ाई झगड़ा होता है। अगला है सेमी फ्यूडल इकोनॉमी, यानी कि क्लास लैंडलॉर्ड और टेनेंट रिलेशनशिप। ये लैंड सेटलमेंट सिस्टम को पैदा करता है, जहां पे जमींदार क्या करते हैं क्लास, लोगों से काम कराते हैं और उनका शोषण करते हैं, उन्हें थोड़ा सा शेयर देते हैं। The land settlement system gave a birth of feudal relationship. The landlord used to charge very high rate of lagan and were very cruel to the cultivators. मतलब कि तुम जाके उनकी खेत, खेती कर रहे हो, सब कुछ तुम कर रहे हो, पर तुम्हें थोड़ा सा हिस्सा मिलेगा और जमीन का मालिक है उसको ज़्यादा हिस्सा मिलेगा। तो इसको बोलते हैं लैंड सेटलमेंट सिस्टम। डिटेल में आगे पढ़ेंगे सेमी फेडरल इकोनॉमी। अंग्रेजों के आने के बाद, अंग्रेजों के आने के बाद आज़ादी से पहले कुछ इस टाइप के हालात बन गए थे। एक तो डिवाइड एंड रूल, उन्हें पता है कि बाटा पाकिस्तान को भी अलग कराया, आपको पता है कि किस किस तरीके से इंडिया पाकिस्तान अलग हुआ और बहुत डीपली थ्योरी है। हिस्ट्री 190 साल की हिस्ट्री क्लास एक चैप्टर में कवर नहीं होगा, बट हाँ जितना हमें पढ़ना है फिलहाल हम उसकी बात करेंगे। अगर आप सपोर्ट करोगे आगे चल के तो डेफिनेटली कभी क्लास आगे मैं आपको लंबी कहानी सुनाऊंगा इसकी, जो बहुत इंटरेस्टिंग है। अच्छा, अंग्रेजों के आने से पहले, है ना, अंग्रेजों के आने से पहले, अंग्रेज जब हमारे देश में आए उससे पहले भारत कैसा था? क्लास आपने सुना भी होगा कभी एक डॉलर एक रुपए के बराबर हुआ करता था। आज हमें 83 84 रुपीस देने पड़ते हैं जस्ट एक डॉलर के लिए। तो अंग्रेज ने हमारे पूरे देश को बहुत बुरी तरीके बर्बाद किया, इतना कि शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता, इतना मारपीट और इतना ज़्यादा क्लास वॉयलेंस और इतना ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए लोगों ने बहुत सहा है। और हम सब, आप सब हमेशा खुशगुजार होने चाहिए क्लास हमारे जो स्वतंत्रता सेनानी हैं जिन्होंने क्लास हमें आज़ादी दिलाई, चाहे वो कोई भी हो, उन सब का कंट्रीब्यूशन हमें हमेशा याद रखना चाहिए, जिसकी वजह से आज हम फ्री हैं, आज क्लास हम अपने मन से जी सकते हैं, अपना जीवन अपने हिसाब से जी सकते हैं। तो before the advent of British rule, अंग्रेजों के आने से पहले इंडिया एक प्रोस्पेरस इकोनॉमी था, सेल्फ रिलायंट बोलते हैं इसको, आत्मनिर्भर भारत आज मोदी जी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। हम अंग्रेजों के आने से पहले आत्मनिर्भर ही थे, हम किसी दूसरी कंट्री पे डिपेंड नहीं थे, हम अपना अनाज उगाते थे, अपनी चीज़ें अपने लिए करते थे, हम क्लास किसी दूसरी कंट्री पे फूड के लिए बेसिकली डिपेंड नहीं थे। लेकिन अंग्रेजों के आने के बाद क्लास हम अमेरिका पे डिपेंड हो गए फूड के लिए। अमेरिका हमें अनाज देता था, सोचो। अगला क्या है class, India was rich in terms of food grain. हमारे पास फूड ग्रेन की कोई कमी, rice, wheat, maize, pulses, different type of food crop, इसकी हमारे पास भरपा भरमार थी। हम क्लास अपना कंजप्शन करके हम एक्सपोर्ट करते थे, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं थी। एग्रीन इकोनॉमी, मेजर पॉपुलेशन, लगभग 85% population was depend on agriculture. आज आपको 100 चीज़ों की डिमांड है, उस टाइम क्लास आपको रोटी कपड़ा मकान, हर इंसान कुछ ना कुछ उगाता था, कंजप्शन करते थे। और आपने देखा भी होगा गांव में, आज भी देखना आपके दादा दादी के लेवल के जो लोग बूढ़े लोग होते हैं, तो जब वो अपने घर से कहीं जाते हैं तो वो मिठाइयों की जगह वो क्या करते हैं, अपने बाग से कुछ फ्रूट्स हो गया, कुछ वेजिटेबल्स हो गया, कुछ भी चीज़ वो लेके जाते हैं, क्योंकि उस टाइम पे वही सारी चीज़ें थी। हर कोई कुछ ना कुछ उगा रहा है, कोई मान लो कुछ उगा रहा है, कोई कुछ उगा रहा है, किसी ने किसी को कुछ दिया, किसी के यहाँ आम उग रहा है, किसी ने कटहल उग रहा है, उसने उसे कटहल दे दिया, ठीक है, जैक फ्रूट, उसने उसको मैंगोज दे दिए। तो इस तरीके से चीज़ें चलती थी पहले। तो एग्रीन इकॉनमी था, major population was depend on agriculture. और एग्रीकल्चर अगर है, लॉकडाउन में भी क्या देखा आपने, लॉकडाउन जब लगा भारत में या पूरे वर्ल्ड में लगा, तो हमने क्या देखा कि हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो है वो क्या है क्लास, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है क्लास फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, हमारे लिए अनाज, वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी थी। तो वो अगर है तो ज़िंदगी जी लोगे आप। अगर महंगी गाड़ी, महंगा घर नहीं है, महंगे इक्विपमेंट्स नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, बट अगर आप खेतीबाड़ी कर रहे हो, लोग यहाँ से गाँव की तरफ जा रहे थे अपने, क्यों? क्योंकि पता है कि गाँव में भूखे नहीं मरेंगे।
Well known handicraft industry. India में हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री बहुत सारी थी। इंडिया का जो क्राफ्टमैनशिप था ना वो इतना फाइन था, स्टोन हो, मेटल हो, या फिर class different type of handwork हो, हैंडलूम हो, वो इतना पॉपुलर था क्लास कि इंडिया का ये क्राफ्ट्समैनशिप, चाहे वो कढ़ाई का काम हो, बुनाई का काम हो, नग मोती, इन सब का काम बहुत पॉपुलर था। ये क्लास हम पूरे वर्ल्ड में इसको एक्सपोर्ट करते थे, अलग अलग जगह क्लास हम बेचा करते। आज भी आप जाओगे तो बहुत सारे, जैसे बिहार में, बंगाल में आप जाओगे हैंडलूम का, या उड़ीसा में जाओगे सिल्क साड़ी का, इस तरीके से काम होता है ना क्लास, जो बहुत फाइन है। और क्लास ये एक्सपोर्ट किया जाता है, क्लास मैनवर्क है, मशीन इस तरह का काम नहीं कर पाई कभी भी, जो क्लास ये लोग हाथ से करते हैं और काफ़ी महंगे दामों में आगे चल के एक्सपोर्ट किया करते थे। इंडस्ट्रीज इन बंगाल, बंगाल में उस टाइम पे, वैसे अब तो ये देखो बांग्लादेश में चला गया, ढाका की तरफ चला गया ये वाला एरिया। इस टाइम पे अंग्रेजों के टाइम पे अंग्रेजों ने क्या करा, जितने भी लोग मसलिन बनाते थे, मसलिन बेसिकली क्या होता है, muslin a cotton fabric of plain weave is a type of cotton textile, मतलब बहुत फाइन कॉटन टेक्सटाइल है, यानी कि इतना फाइल, फाइन है कि बहुत बड़ा सा कपड़ा, लगभग एक साड़ी जितना कपड़ा एक माचिस के डब्बे में, ऐसा कहा जाता है क्लास, रियली में इतना फाइन कपड़ा है, इतना फाइन काम किया गया, समझ रहे हो, क्या धागे से धागे मतलब कि ऐसे ऐसे करके बुना जाता है मशीनों से, जैसे सिल्क की साड़ी बनती है ना उसी हिसाब से इतना फाइन काम करते थे। इसीलिए अंग्रेजों ने क्या करा, इनके अंगूठे ही कटवा दिए कई लोगों के और इनकी इंडस्ट्री बिल्कुल बुरी तरीके से बंद करा दी। तो अंग्रेजों के आने से पहले क्लास जो ब-, बांग्लादेश है, यानी कि वो तो बाद में बना, अभी का जो ब-, उस टाइम का जो बंगाल था उस टाइम क्लास मसलिन बना देते। मसलिन बेसिकली क्या, मलमल का कपड़ा, आपने सुना जरूर होगा मलमल का कपड़ा, अपने पेरेंट्स से पूछना दे नो बेटर कि इतना फाइन कपड़ा होता है मलमल कपड़ा, लड़कियों के सूट वगैरह ये सब चीज़ें भी बनाई जाती हैं जो काफ़ी एक्सपेंसिव होती हैं। तो muslin a cotton fabric of plain weave is a type of cotton textile which had its origin in Bengal, now Bangladesh, especially in the places around Dhaka. The finest variety of muslin was called malmal, and the foreign travelers are also used to refer it as a malmal shahi or malmal khas, or implying that it was warm by or fit its class fit for the royalty. तो मतलब कि ये बहुत लग्जरी माना जाता है, मलमल का कपड़ा इसको बोलते हैं। लेकिन अंग्रेजों के आने के बाद ये इंडस्ट्री भी अंग्रेजों ने पूरी तरीके से तबाह कर दी, राइट। तो ये हो गया क्लास, ये सारी चीज़ें जो अंग्रेजों ने हमारे यहाँ पे डिस्ट्रॉय किया ये था। अगली क्लास में हम लोग इस चैप्टर को आगे चलाएंगे। अंग्रेजों ने हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर, इंडस्ट्रियल सेक्टर और सर्विस सेक्टर किस तरीके से बर्बाद किया, वो सारी चीज़ें क्लास हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। I hope यहाँ तक पढ़ के समझ के अच्छे से लर्न करके आओगे। मैं कोशिश कर रहा हूँ क्लास, अगर आप दो से तीन दिन में भी, तीन दिन ले लो, अगर तीन दिन में भी आप एक चैप्टर कसम खा लो कि मैं अच्छे से लर्न कर लूंगा indian economic development का, तीन दिन में एक चैप्टर बस, तो यकीन मानो 24 दिन के अंदर आपका सिलेबस खत्म, 6 दिन का और मान लो क्लास बफर, एक महीने के अंदर तुम्हारा पूरा Indian economy A to Z खत्म हो जाएगा। तो यहाँ तक पढ़ के समझ के अच्छे से याद करके आना, ताकि नेक्स्ट क्लास से हम लोग इस चैप्टर को आगे बढ़ाएं तो पुराना तुम्हें अच्छे से याद हो। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना अगर आप क्लास ट्वेल्थ में हो तो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.